Hello students, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं rbse के अंतर्गत राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की राजस्थान का इतिहास और संस्कृति, तो जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं शाकंभरी के चौहान वंश और इस वंश के प्रतापी शासक। तो इससे पहले लास्ट वीडियो के अंतर्गत आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है, तो सुनिए बहुत ध्यान से। बीकानेर के राय सिंह, बीकानेर के राय सिंह ने जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया। कहाँ? बीकानेर में। तो किले के दरवाजे पर किसकी पाषाण मूर्ति लगवाई? ठीक है, आपको बताना है कि राय सिंह ने जूनागढ़ दुर्ग के किले के बाहर जो है दरवाजे पर किसकी पाषाण पत्थर की मूर्ति लगवाई। आज मैं आपको ऑप्शन नहीं दूँगी, तो आपको आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं शाकंभरी के चौहान। इस चौहान वंश की उत्पत्ति के विषय में बहुत विवाद है। वंशावलियों और ख्यातों ने इनको अग्निवंशीय माना है। डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा के विचार से ये सूर्यवंशी क्षत्रिय थे और अचलेश्वर मंदिर के लेख में इन्हें चंद्रवंशीय माना गया है। कई विद्वान इन्हें आर्य मानकर विदेशी मानते हैं। इन सभी मतों का विवेचन करते हुए डॉक्टर दशरथ शर्मा चौहानों की उत्पत्ति ब्राह्मण वंश से मानते हैं। तो ये तो हमें पता चल रहा है कि एक मत नहीं है। गौरीशंकर हीराचंद ओझा कहते हैं कि सूर्यवंशी थे, अचलेश्वर मंदिर के लेख में चंद्रवंशीय माना गया है और डॉक्टर दशरथ शर्मा इनको चौहानों की उत्पत्ति जो है वो ब्राह्मण वंश से मानते हैं। ठीक है, तो सभी के अलग-अलग मत हैं। नेक्स्ट देखिए, बिजोलिया शिलालेख के अनुसार, बिजोलिया शिलालेख के अनुसार ये याद रखना है आपको, सांबर झील के प्रवर्तक जो है वो कौन है? वासुदेव चौहान, जो कि आदि पुरुष माने जाते हैं यहाँ के। ठीक है, जिसका समय पाँच सौ इक्यावन ईस्वी के लगभग माना जाता है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि बिजोलिया शिलालेख के अनुसार सांबर झील के प्रवर्तक कौन है? वासुदेव चौहान, जो कि यहाँ के आदि पुरुष माने जाते हैं और पाँच सौ इक्यावन ईस्वी के लगभग इन्हें माना जाता है। ठीक है, अब ये याद कैसे करेंगे आप? बिजोलिया शिलालेख के अनुसार जो आदि पुरुष हैं वो किनको माना जाता है? वासुदेव चौहान को। तो वासुदेव किनका नाम है? श्री कृष्ण भगवान का। तो श्री कृष्ण भगवान को पाँच सौ इक्यावन जो है वो प्रसाद के रूप में चढ़ाए जाते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से लिंक करके आप याद रख सकते हैं कि बिजोलिया शिलालेख के अनुसार वासुदेव चौहान को पाँच सौ इक्यावन का भोग जो है वो लगाया गया या प्रसाद चढ़ाया गया या फिर पैसे चढ़ाए गए। ठीक है, इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। प्रारंभ में चौहान गुर्जर प्रतिहारों के सामंत थे। प्रारंभ में चौहान जो थे वो गुर्जर प्रतिहारों के सामंत थे, परंतु गोवक प्रथम ने गुर्जर प्रतिहारों की अधीनता से चौहानों को मुक्त कराया।
तो जो गुवक प्रथम था, उसने गुर्जर प्रतिहारों की अधीनता से किसे मुक्त कराया? चौहानों को। ठीक है, ये चौहान जो थे वो गुर्जर प्रतिहारों के सामंत थे। इसी का वंशज सामंत सांभर का शासक शासक था जो वत्स गोत्र ब्राह्मण वंश में पैदा हुआ था। वाकपतिराज चौहानों का शक्तिशाली शासक हुआ, जिसने प्रतिहारों को परास्त कर अपनी शक्ति का परिचय दिया। विग्रह राज द्वितीय चौहानों का एक अन्य शक्तिशाली शासक था। नौ सौ तिरासी ईस्वी का हर्षनाथ लेख उसकी विजयों का उल्लेख करता है। ठीक है, तो शाकंभरी के चौहान में विग्रह राज द्वितीय शक्तिशाली शासक थे। इनकी विजयों का उल्लेख जो है वो हमें हर्षनाथ लेख से मिलता है, ये आपको याद रखना है। उसने गुजरात के चालुक्य शासक मूल राज को पराजित किया था। किसने किया था? विग्रह राज सेकंड ने। विग्रह राज द्वितीय ने गुजरात के चालुक्य शासक मूल राज को परास्त किया। विग्रह राज द्वितीय के बाद दुर्लभ राज और गोविंद तृतीय शासक हुए। पृथ्वीराज विजय नामक ग्रंथ में गोविंद तृतीय की उपाधि वैरीघट, शत्रु का संहारक मिलती है। फरिश्ता के अनुसार गोविंद तृतीय ने गजनी के शासक को मारवाड़ में आगे बढ़ने से रोका था। तो एक तो आपको याद ये रखना है कि चौहानों में जो विग्रह राज सेकंड थे तो उनकी विजयों का उल्लेख हमें मिलता है हर्षनाथ लेख में, जिसमें ये पता लगता है कि उन्होंने चालुक्यों के शासक जो मूल राज थे उनको परास्त किया था। और दूसरे याद रखनी है कि पृथ्वीराज विजय नामक ग्रंथ में गोविंद तृतीय की उपाधि वैरीघट मिलती है। तो इस पैराग्राफ में आप ये याद रख पाएँगे। नेक्स्ट चलते हैं हम। नेक्स्ट है शासक अजय राज। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है आपको इनके बारे में, क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो है वो आया हुआ है। अजय राज जो 1105 ईस्वी में शासक बना, इस वंश का एक प्रतापी शासक था। 1113 ईस्वी में इसने अजय मेरू नगर बसाया। तो नाम से याद रख पाएँगे कि अजय मेरू नगर जो है, अजमेर नगर जो है वो किसने बसाया? अजय राज ने। किसने बसाया? अजय राज ने। चांदी और तांबे के सिक्के चलाए जो अजय प्रियद्रम कहलाए। तो यहाँ भी अजय नाम जुड़ा हुआ है, ये भी याद रह जाएगा। कुछ मुद्राओं पर उसकी रानी सोम सोमलवती का नाम भी अंकित मिलता है। अजय राज शैव मतावलंबी होने के साथ साथ, यानी शिव के उपासक होने के साथ साथ एक धर्म सहिष्णु शासक थे। उसने जैन और वैष्णव धर्मावलंबियों को सम्मान की दृष्टि से देखा, यानी शैव के मत को तो मानते थे लेकिन फिर भी सभी को साथ में लेकर चलते थे, सभी धर्म को। उसने नए नगर में जैन धर्मावलंबियों को मंदिर बनाने की अनुमति दी और पार्श्वनाथ के मंदिर के लिए स्वर्ण कलश प्रदान किया। अब यहाँ पर आपको क्या क्या याद रखना है? तो देखिए, मैंने अंडरलाइन कर दी है कि अजय राज जो थे वो शक्तिशाली शासक थे। अजय राज ने ही अजमेर में अजय मेरू दुर्ग का निर्माण 1113 में करवाया, चांदी तांबे के सिक्के चलाए, जिन्हें जो क्या कहलाए, अजय प्रिय दुर्ग। ये याद रह जाएगा आपको। और ये भी याद रखना है कि अजय राज शैव मतावलंबी थे, लेकिन इन्होंने पार्श्वनाथ के मंदिर के लिए स्वर्ण कलश जो है वो प्रदान किया था। अब यहाँ पर याद नहीं रहता है क्योंकि ये शिव के उपासक थे तो जैनों के प्रति इनका ध्यान था या नहीं था, तो ये ऑप्शन में हम गलत कर सकते हैं। तो इसीलिए ध्यान रखना है कि अजय राज जो थे वो शैव मतावलंबी थे, लेकिन उसके साथ साथ सभी धर्मों को मानते थे। उन्होंने जैन धर्मावलंबियों के लिए मंदिर बनवाने की अनुमति दी थी और पार्श्वनाथ के मंदिर के लिए स्वर्ण कलश प्रदान किया था। उसके बाद है अर्णोराज। अर्णोराज ने तुर्कों एवं मालवा के शासक को परास्त किया, मगर गुजरात के शासक कुमारपाल चालुक्य से परास्त हुआ। इन्होंने परास्त किसको किया? मालवा के शासक को, लेकिन खुद किससे पराजित हुए? चालुक्यों से। इसने अजमेर में आना सागर झील और पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण कराया। ये भी शिव को मानने वाले थे। तो अजमेर में ही आना सागर झील और पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण किसने करवाया? अर्णोराज ने। ठीक है, अजमेर में आना सागर झील और पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण कराया अर्णोराज ने, और अजमेर नगर किसने बसाया? अजय राज ने। याद रह जाएगा आप लोगों को। अभी बिल्कुल मेरे साथ ही बोलिए कि अजय राज ने तो अजय मेरू दुर्ग या अजमेर नगर बसाया, और अर्णोराज ने अजमेर में आना सागर झील या पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण करवाया। ये भी शिव के ही उपासक थे। उसने अजमेर में खरतरगच्छ के अनुयायियों को भूमि दान दिया। देवबोध और धर्मघोष उसके समय के प्रकांड विद्वान थे, जिनको उसने सम्मानित किया। वैसे तो चालुक्यों के हाथों पराजय से उसे कुछ मानहानि उठानी पड़ी थी, फिर भी गजनवियों को परास्त कर तथा मालवा और हरियाणा अभियानों का नेतृत्व कर उसने वंश के प्रभुत्व को नहीं घटने दिया। याद रखना है कि अर्णोराज के समय में जो विद्वान थे, जिनको उन्होंने सम्मानित किया था, उनके नाम क्या है? देवबोध और धर्मबोध, धर्मघोष। चलिए नेक्स्ट है विग्रह राज चतुर्थ। तो इस वंश में सबसे पहले विग्रह राज जो सेकंड थे वो बहुत शक्तिशाली थे। अब विग्रह राज चतुर्थ, तो चलिए इनको हम देख लेते हैं। तो देखिए विग्रहराज सेकंड जो चतुर्थ थे, विग्रहराज चतुर्थ, तो वो एक बहुत अच्छे कवि भी थे, बहुत अच्छे विद्वान भी थे। इन्होंने बहुत सारी चीजों का निर्माण भी करवाया।
तो देखिए, इनके काल को, इनके काल को ही सपाल दक्ष का स्वर्ण काल कहा जाता है। किसके काल को? विग्रहराज चतुर्थ के काल को। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। विग्रहराज ने तोमरों को पराजित कर दिल्ली पर अधिकार किया। यह दिल्ली पर अधिकार करने वाला पहला चौहान शासक था। तो दिल्ली पर अधिकार करने वाला पहला चौहान शासक कौन था? तो हम क्या लिख देंगे? पृथ्वीराज थर्ड। याद रखना है, पृथ्वीराज थर्ड नहीं, दिल्ली पर अधिकार करने वाला पहला चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ। इसने गजनी, गजनी के गजनी के खुशरू शाह को ही परास्त किया। जयानक भट्ट ने इसे कवि बांधव की उपाधि दी। विग्रहराज ने हरकेली और उसके दरबारी विद्वान सोमदेव ने ललित विग्रहराज नाटक की रचना की। इसने अजमेर में ही, अजमेर किसने बसाया था? अभी हमने बात की थी। एक संस्कृत पाठशाला बनाकर उस पर हरकेली नाटक की पंक्तियाँ खुदवाई। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसे तुड़वाकर वहाँ ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद बनवाई। विग्रहराज ने बीसलपुर बसाकर वहाँ बीसलपुर झील बनवाई। तो देखिए, पूरा ही पैराग्राफ में एक एक लाइन जो है वो आपका क्वेश्चन है और एग्ज़ाम में आने वाला क्वेश्चन है। तो देखिए, दोबारा से सुनिए। विग्रहराज चतुर्थ जो हैं, उन्होंने तोमर को हराया और दिल्ली पर अधिकार करने वाले पहले चौहान शासक थे। जब विग्रहराज चतुर्थ का समय था तो उस वक्त दिल्ली पर तोमर का अधिकार था। इसीलिए इन्होंने क्या किया था? गजनी के खुसरू शाह को परास्त किया था। और जो जयानक भट्ट थे, उन्होंने इन्हें कवि बांधव की उपाधि दी। याद रखना है, कवि बांधव की उपाधि जो है वो विग्रहराज चतुर्थ को दी जयानक भट्ट ने। विग्रहराज जो थे, इन्होंने हरिकेली और उनके विद्वान जो थे, दरबारी विद्वान सोमदेव ने ललित विग्रहराज नाटक की रचना की। तो याद रखना है कि विग्रहराज ने हरिकेली और उसके जो दरबारी विद्वान था सोमदेव, इन्होंने क्या किया था? विग्रहराज नाटक की रचना की थी। इसने अजमेर में देखिए संस्कृत पाठशाला बनाकर उस पर हरकेली नाटक की पंक्तियाँ खुदवाई और इसी को कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया? तुड़वा दिया और ढाई दिन का झोपड़ा जो है मस्जिद बनवाई। विग्रहराज ने बीसलपुर बसाकर वहाँ बीसलपुर झील बनवाई। ये पूरा ही पैराग्राफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखना है। विग्रहराज चतुर्थ के मूल्यांकन में डॉक्टर दशरथ शर्मा लिखते हैं कि उसकी महत्ता निर्विवाद है, क्योंकि एक सेनाध्यक्ष के साथ साथ वह एक विजेता, साहित्य का संरक्षक, अच्छा कवि, सूझबूझ वाला निर्माता था। पृथ्वीराज विजय का लेखक लिखता है कि जब विग्रहराज की मृत्यु हो गई तो कवि बांधव की उपाधि निरर्थक ही हो गई। ठीक है, तो कवि बांधव जो है वो केवल किसको कहा गया? विग्रहराज चतुर्थ को। किसने दी थी उपाधि? जयानक भट्ट ने, क्योंकि उस उपाधि को धारण करने की किसी में क्षमता ही नहीं थी। सोमदेव तो विग्रहराज को वीरों में ही नहीं वरन विद्वानों में भी अग्रणी मानते थे। ये केवल इसकी मिथ्या प्रशंसा नहीं, हरिकेली नाटक से उसकी योग्यता आंकी जा सकती है।
किलहोर्न ने भी उसकी विद्वता की प्रशंसा करते हुए स्वीकार किया कि वह उन हिंदू शासकों में से एक व्यक्ति था जो कालिदास और भवभूति की होड़ कर सकता था। तो इसीलिए जब कालिदास की तुलना जो है वो विग्रहराज चतुर्थ, विग्रहराज की तुलना किससे की गई है? कालिदास से। तो सोचिए कवि बांधव जो है इसीलिए उनको उपाधि दी गई और जब उनकी मृत्यु हो जाती है तो कवि बांधव की उपाधि उपाधि जो है वो निरर्थक हो जाती है, ठीक है? तो इससे आपको पता लग सकता है कि वो किस तरीके से या किस तरह से वो कितने अच्छे कवि, कितने अच्छे विद्वान थे। इसीलिए विग्रहराज का समय जो है वो सपाल दक्ष का स्वर्णकाल था। तो ये आपको पाँच लाइनें याद रखनी है। नेक्स्ट है देखिए, अभी मैंने बात की थी कि चौहानों में सबसे शक्तिशाली शासक, वो भी प्रथम कौन थे? तो याद रखना है विग्रहराज चतुर्थ। नेक्स्ट है पृथ्वीराज तृतीय, ये भी महान शासक हुए चौहानों में। शाकंभरी के चौहान शासकों में सबसे प्रसिद्ध पृथ्वीराज तृतीय 11 वर्ष की आयु में शासक बने। 1122 बयासी ईस्वी में, ग्यारह में इसने सतलज प्रदेश के भंडानकों को परास्त किया। इसी वर्ष इसने महोबा के चंदेल शासक जो परमर्दी देव, इनको पराजित किया। इन्हीं के दो जो प्रसिद्ध वीर थे, आला और उदल, लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे। तो ठीक है, आपको याद रखना है, आला और उदल जो है वो महोबा के चंदेल शासक जो थे, उनके वीर सेनापति थे, आला, उदल। तो पृथ्वीराज तृतीय ने क्या किया था, इनको मार दिया था। पृथ्वीराज ने कन्नौज के गहड़वाल शासक जयचंद को पराजित किया एवं स्वयंवर के समय उसकी बेटी संयोगिता का अपहरण कर उससे विवाह किया। तो ये आप जानते हैं, तराइन का पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में होता है, तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे में होता है। तो पहले युद्ध में तो गौरी को उसने पराजित किया, किसने? पृथ्वीराज तृतीय ने। मगर ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन के द्वितीय युद्ध में वह मोहम्मद गौरी से पराजित हुआ, जिससे चौहान राज्य का तो पतन ही हो गया। भारत में तुर्की शासन की नींव भी पड़ी। ठीक है, तो चौहान, चौहानों का जो अंतिम शासक समझिए कौन है? पृथ्वीराज तृतीय। तो ये भी बहुत ज्यादा ही शक्तिशाली शासक थे। इनका युद्ध दो होते हैं, तराइन के पहले युद्ध और तराइन का जो दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे में, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट युद्ध है। इसके अलावा 1122 का जो युद्ध है ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो तीन युद्ध जो है वो पृथ्वीराज तृतीय की आपको याद रखने हैं। ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में युद्ध महोबा के चंदेल शासक से होता है। तराइन का पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में होता है जिसमें पृथ्वीराज तृतीय जीत जाते हैं। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में दूसरा होता है तराइन का युद्ध जिसमें मोहम्मद गौरी जीत जाता है, जो धोखे से जीता था, जिसे आप बहुत अच्छे से पढ़ भी चुके हैं जब हम क्लासेस हमने की थी लास्ट rbse की। तो ये चीज आपको याद रखनी है। पृथ्वीराज तृतीय वीर विद्यानुरागी एवं गुणीजनों का सम्मान करने वाला था। पृथ्वीराज विजय का रचयिता जयानक, पृथ्वीराज रासो का लेखक चंदवरदाई उसके दरबार की शोभा बढ़ाते हैं। तो देखिए छोटा सा लाइन है, वो भी आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है कि पृथ्वीराज विजय इसके रचयिता हैं जयानक। जयानक किसके रचयिता हैं? पृथ्वीराज विजय। और पृथ्वीराज रासो इनके लेखक हैं चंदवरदाई। ठीक है, तो इन दोनों को आप कैसे याद रखोगे कि विजय, पृथ्वीराज विजय, विजय का याद रखना है जय से, जयानक, और पृथ्वीराज रासो। ठीक है, तो एक आप याद रख लेना, दूसरा आपको याद रह जाएगा। पृथ्वीराज विजय जो है वो जयानक, जय से बनेंगे, तो इसके रचयिता हैं। नेक्स्ट है कि संयोगिता स्वयंवर कथा, कन्नौज के शासक जयचंद ने राजसूय यज्ञ किया और अपनी पुत्री संयोगिता के विवाह के लिए स्वयंवर का आयोजन भी किया, जिसमें पृथ्वीराज को छोड़कर कई राजा महाराजाओं को आमंत्रित किया गया। इतना ही नहीं, पृथ्वीराज को अपमानित करने के लिए जयचंद ने स्वयंवर स्थल के बाहर द्वारपाल के रूप में पृथ्वीराज की मूर्ति भी रख दी। संयोगिता एवं पृथ्वीराज एक दूसरे को मन से चाहते थे, अतः संयोगिता वरमाला लेकर एक एक राजा महाराजा को देखती हुई आगे बढ़ती जा रही थी। पृथ्वीराज को न पाकर वह मन ही मन बड़ी दुखी थी, किंतु जब वह दरवाजे पर पहुँची तो उसने द्वारपाल के रूप में अपनी प्रेमी की मूर्ति नजर आई। उसने माला उस मूर्ति के गले में ही डाल दी। उस समय तक पृथ्वीराज भी वहाँ पहुँच चुके। उसने संयोगिता को वहाँ से अपने साथ लेकर अजमेर की ओर प्रस्थान किया और चौहान सैनिकों ने गहड़वालों का उसका पीछा करने से रोका। अजमेर पहुंचकर पृथ्वीराज ने संयोगिता से विवाह कर लिया, पर इस घटना से जयचंद और पृथ्वीराज के बीच में शत्रुता बढ़ गई। इसीलिए इनका युद्ध होता है राजा जयचंद का पृथ्वीराज से। और जयचंद जो है वो कहाँ के शासक थे? कन्नौज के गहड़वाल वंश के। ठीक है, तो इस चीज को भी आपको याद रखना है। चलिए, इस पैराग्राफ में जो है वो आपको लिखने के लिए इतना नहीं है। नेक्स्ट देखिए, संयोगिता कथा की ऐतिहासिकता। इस कथा की सत्यता एवं ऐतिहासिकता के संबंध में इतिहासकार एकमत नहीं है। डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने इसे कपोल कल्पना मानते हुए, जो हमने अभी स्टोरी देखी, कपोल कल्पना मानते हुए कहा कि प्रबंध कोश, हमीर महाकाव्य, पृथ्वीराज प्रबंध, प्रबंध चिंतामणि जैसे समकालीन ग्रंथों में इस घटना का कोई जिक्र नहीं है। डॉक्टर रोमिला थापर और डॉक्टर आर एस त्रिपाठी ने इसे सही नहीं माना। समकालीन फारसी तवारीखों में इस घटना का वर्णन नहीं मिलता है, किंतु अबुल फजल ने इसका वर्णन अवश्य किया है। डॉक्टर दशरथ शर्मा ने बताया कि हमीर महाकाव्य और रंभा मंजरी में ढेर सारी गलतियाँ हैं, इनमें वर्णन न मिलने से सारी घटना को ही काल्पनिक मान लिया जाए, यह उचित नहीं है।
उन्होंने घटना की सत्यता को स्वीकार करते हुए बताया कि प्रेम जीवन का एक अंग है और वह सत्य और वास्तविक है, अतः यह घटना घटी हो तो कोई आश्चर्य नहीं है। सी वी वैद और डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा ने भी इसे स्वीकार किया है। तो देखिए, जो अभी हमने दो पैराग्राफ पढ़े, यहाँ पर आपको बिल्कुल भी नोट करने की ज़रूरत नहीं है, याद करने की भी ज़रूरत नहीं है। इस प्रकार संयोगिता अपहरण की घटना में कोई संदेह नहीं रह जाता। सदियों से चली आ रही इस कथा में समय के साथ उतार चढ़ाव या अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णनों का आना स्वाभाविक है, किंतु इससे इस घटना की सत्यता पर शंका करना उचित प्रतीत नहीं होता है। तो ये तो इतिहास है, थोड़ा सा बड़ा चढ़ाकर जो है वो लिख दिया गया है। ऐसे विद्वान जो है वो मानते हैं, लेकिन केवल अबुल फजल ही कहते हैं कि नहीं, ऐसा ही अवश्य हुआ है। चलिए, तो यहाँ कुछ भी नहीं लिखने का था। नेक्स्ट देखते हैं रणथंभौर के चौहान वंश व इस वंश के प्रतापी शासक। रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक कौन है? गोविंद राज, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। पृथ्वीराज तृतीय का ही पुत्र था। तो देखिए, हमने अभी थोड़ी देर पहले देखे थे कि अजमेर के चौहान जो थे वो अंतिम कौन थे? पृथ्वीराज तृतीय। ठीक है, अब इनका जो पुत्र है पृथ्वीराज तृतीय का, गोविंद राज, ये चौहान वंश के संस्थापक कहाँ के माने जाते हैं? रणथंभौर के। रणथंभौर में इन्होंने चौहान वंश की स्थापना की। किसने की? पृथ्वीराज तृतीय के पुत्र गोविंद राज ने ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। उसके उत्तराधिकारी क्रम से वाल्लड़, प्रहलादन और वीर नारायण थे। वीर नारायण का संघर्ष इल्तुतमिश से हुआ, जिसमें उसकी मृत्यु हो गई। उसके उत्तराधिकारी वाग्भट्ट ने भी दिल्ली से भेजे गए तुर्क अधिकारियों से अपने पैतृक राज्य को बचाया। उसके पुत्र जैत्र सिंह ने नासरुद्दीन द्वारा भेजी गई सेना को रणथंभौर नहीं जीतने दिया, परंतु उसे कर देने के लिए विवश होना पड़ा। हमीर ग्यारह सौ बारह सौ बयासी से लेकर तेरह सौ एक ईस्वी तक। ग्यारह सौ बारह सौ बयासी ईस्वी में हमीर ने अपने राज्यारोहण के बाद दिग्विजय की नीति अपनाई। किसने? हमीर ने। रणथंभौर के शासक हैं हमीर। आबू, देखिए जो पृथ्वीराज तृतीय थे वो बहुत शक्तिशाली थे, लेकिन उनका जो पुत्र था गोविंद राज, जिसने रणथंभौर में चौहान वंश की नींव डाली, तो वो इतने ज़्यादा शक्तिशाली नहीं थे। तो यहाँ पर बस आपको यही याद रखना है कि रणथंभौर के चौहान वंश के संस्थापक कौन है? गोविंद राज। किसके पुत्र थे? पृथ्वीराज तृतीय के। कब की स्थापना? ग्यारह सौ चौरानवे में। अब नेक्स्ट है हमीर। अब हमीर के बारे में तो आपको बहुत जानना ज़रूरी है, यहाँ से प्रश्न जो है वो कई बार आए हैं। बारह सौ बयासी ईस्वी में हमीर ने अपने राज्यारोहण के बाद दिग्विजय की नीति अपनाई। आबू, काठियावाड़, पुष्कर, चंपा, धार आदि राजाओं को इसने अपनी अधीनता स्वीकार करने के लिए बाध्य किया एवं मेवाड़ के शासक समर सिंह को भी परास्त किया। किसने? हमीर ने। बारह सौ इक्यानवे में जलालुद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया, मगर उसे सफलता नहीं मिली। अब हमीर के समय में बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में दिल्ली का कौन सा सुल्तान जो था जिसने रणथंभौर पर आक्रमण किया था? तो आपका आंसर होगा जलालुद्दीन खिलजी। और हमीर ने मेवाड़ के शासक जो था समर सिंह, उसको भी परास्त किया था। आबू, काठियावाड़, पुष्कर, चंपा, धार, इन राज्यों को भी अपनी अधीनता के लिए स्वीकार करने पे मजबूर कर दिया था। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए, हमीर द्वारा मंगोल विद्रोहियों मोहम्मद शाह व कहबू को शरण देने से दिल्ली का सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी हमीर से नाराज हो गया। हमीर ने जब विद्रोहियों को लौटने से इनकार कर दिया तब 1299 ईस्वी में उसे खिलजी के आक्रमण का सामना करना पड़ा, मगर तुर्क सेना को उसने पराजित कर दिया। 1301 ईस्वी में अलाउद्दीन स्वयं सेना लेकर रणथंभौर आया, मगर जब युद्ध में उसे सफलता नहीं मिली तो उसने छल कपट का सहारा लिया। अलाउद्दीन ने हमीर के सेना नायक रणमल और रतिपाल, तो रणमल और रतिपाल ये किससे संबंधित है? रणथंभौर से। किसके सेना नायक थे? हमीर के। किला देने का लालच देकर उसने अपनी ओर मिला लिया। इसके विश्वासघात के कारण किले पर तुर्कों का अधिकार हो गया। हमीर लड़ता हुआ मारा गया। किले में हमीर की पत्नी रंग देवी के नेतृत्व में महिलाओं ने जौहर किया। अब देखिए इस पैराग्राफ में क्या बात है। इसमें यह है कि सबसे पहले बारह सौ इक्यानवे में जलालुद्दीन खिलजी जो है वो रणथंभौर पर आक्रमण करता है, लेकिन सफलता नहीं मिलती तो वापस चला जाता है। उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी जो है वो हमीर से नाराज क्यों होता है? क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी के दो मंगोल विद्रोही थे, मोहम्मद शाह व केबू। इन दोनों को शरण कौन देते हैं? हमीर। तो इसीलिए इनके दुश्मन को जब हमीर शरण देंगे तो अलाउद्दीन खिलजी को गुस्सा तो आएगा, नाराज हो गया। तो उसने क्या किया, रणथंभौर पर आक्रमण करने की योजना बना ली। तो 1299 ईस्वी में खिलजी के आक्रमण का सामना करना पड़ा हमीर को। और ये आक्रमण जो है वो कौन करता है? अलाउद्दीन खिलजी। और बारह सौ इक्यानवे में आक्रमण किसने किया था? जलालुद्दीन खिलजी ने, उसी के चाचा ने। लेकिन क्या हुआ, फिर भी ये पराजित हो गया और वापस चला गया। तो अब एक बार हारने के बाद ये दोबारा करता है 1301 ईस्वी में। अलाउद्दीन स्वयं आता है रणथंभौर, लेकिन इस युद्ध में उसे सफलता नहीं मिलती। तो क्या करता है वो, सफलता नहीं मिलती है तो अब वह छल कपट का सहारा लेता है और रणथंभौर के शासक जो हमीर हैं उनके दो महान सेना नायक रणमल और रतिपाल को किले का लालच देकर क्या करता है, अपनी ओर मिला लेता है। इसी विश्वासघात के कारण किले पर अधिकार हो जाता है तुर्कों का और हमीर लड़ता हुआ मारा जाता है। और किले में हमीर की पत्नी जो है वो रंग देवी के नेतृत्व में क्या किया जाता है, जौहर किया जाता है। तो रणथंभौर का पहला तो इसीलिए इसे रणथंभौर का पहला शाखा कहा जाता है, क्योंकि जौहर भी हुआ, रणमल और रतिपाल जो थे उन्होंने केसरिया किया, ठीक है? तो इसीलिए रणथंभौर का पहला शासक शाखा जो है वो हमीर के समय होता है। हमीर वीर उदार शरणागत की रक्षा करने वाला शासक था, उसने शरण दी थी, जैसे अलाउद्दीन खिलजी के जो दो दुश्मन थे उनको शरण दी थी, इसीलिए इन्हें शरणागत की रक्षा करने वाला शासक। नयनचंद सूरी के हमीर काव्य और जोधराज के हमीर रासो और चंद्रशेखर के हमीर हट नामक ग्रंथों से हमीर के शौर्य की जानकारी मिलती है। तो हमें हमीर के रणथंभौर के हमीर के बारे में जानकारी जो है वो कहाँ कहाँ से मिलती है? नयनचंद सूरी के हमीर महाकाव्य, जोधराज के हमीर रासो, चंद्रशेखर के हमीर हट, इसीलिए इन्हें हमीर हट्टी भी कहा जाता है। तो इन तीनों को आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। नयनचंद सूरी के हमीर महाकाव्य, जोधराज के हमीर रासो, चंद्रशेखर के हमीर हट, ठीक है। तो इस चीज को आपको याद रखना है। आज भी जनमानस में हमीर के लिए एक दोहा प्रसिद्ध है, और वो देखिए कौन सा दोहा है, सिंह सवन सतपुरुष वचन कदली फले एक बार, तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। ठीक है, तो इस चीज को आप बहुत अच्छे से जानते भी हैं और कई बार सुन भी चुके हैं। नेक्स्ट है जालोर के चौहान वंश व इस वंश के प्रतापी शासक। तो अभी हमने रणथंभौर के चौहान जो हैं देखे। जालोर मध्यकालीन इतिहास में एक विशिष्ट स्थान रखता है। दिल्ली से गुजरात व मालवा जाने वाले मार्ग पर स्थित जालोर पर अधिकार स्थापित करना दिल्ली के प्रत्येक शासक के लिए आवश्यक कार्य था। अब देखिए गुजरात जो है वो एक महत्वपूर्ण स्थान है, वहां पर सोमनाथ मंदिर, उसको लूटने के लिए दिल्ली के जो सुल्तान थे, शासक थे, वो कई बार आना चाहते थे, लेकिन गुजरात और मालवा जाने वाले मार्ग पर बीच में कौन आता था? जालोर। ठीक है, तो जालोर से होकर गुजरना पड़ता था। दिल्ली के प्रत्येक शासक के लिए एक ये आवश्यक काम बन गया था। दिल्ली सल्तनत के समय जालोर पर चौहान का अधिकार था। जालोर के इस चौहान वंश का संस्थापक था कीर्तिपाल, जिसने 1181 ईस्वी में इस राजवंश की स्थापना की थी। अब याद रखना है आपको, रणथंभौर के चौहान वंश की नींव किसने डाली, जालोर के चौहान वंश की नींव किसने डाली। तो संस्थापक जो है वो जालोर के कीर्तिपाल चौहान कहे जाते हैं 1181 ईस्वी में। नेक्स्ट है कानड़ देव। अब जालोर में कानड़ देव जो थे वो बहुत ज्यादा छाए हुए थे। इनकी भी एक स्टोरी है, जिस तरीके से हमने हमीर की देखी थी रणथंभौर में। कानड़ देव जालोर के चौहान शासकों में सर्वाधिक शक्तिशाली थे। अलाउद्दीन खिलजी की सेना ने गुजरात आक्रमण के समय रास्ता देने को लेकर कानड़ देव और अलाउद्दीन खिलजी के मध्य विवाद हो गया। तो अब बीच में जब दिल्ली से गुजरात जाने के बीच में क्या पड़ रहा था? जालोर, और जालोर में थे कानड़ देव। तो कानड़ देव जो थे वो इनको बीच में नहीं जाने देना चाहते थे। इस वजह से कानड़ देव और जो अलाउद्दीन खिलजी था, उनके बीच में विवाद रहा था। 1305 में सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के सेना नायक एन उल मुल्क मुल्तानी को सेना सहित जालौर भेजा। वह कानड़देव को समझा बुझाकर दिल्ली ले आया। दिल्ली दरबार का माहौल कानड़देव के स्वाभिमान के विरुद्ध था। कानड़देव दिल्ली दरबार से चला गया, जिसके बाद कानड़देव व अलाउद्दीन के बीच संघर्ष होता है। तो देखिए, जो कानड़देव थे वो जालौर के शासक थे। गुजरात जाना चाहता था कौन? अलाउद्दीन खिलजी, लेकिन बीच में जाने नहीं दिया कानड़देव ने। इस वजह से मनमुटाव हो गया। फिर उसने अपने अलाउद्दीन खिलजी ने किसको भेजा? एन उल मुल्तानी, इसको सेना सहित जालौर भेजा। ये समझा बुझाकर कानड़देव को जो है वो लेकर तो आ गया, लेकिन वहां पर उसे इस तरीके का जो माहौल है, स्वाभिमान वाला माहौल नहीं मिला कानड़देव को, तो वो वहां से चले आए। तो अब अलाउद्दीन और भी नाराज हो गया। नैन्सी ने युद्ध का कारण कानड़देव के पुत्र वीरमदेव द्वारा सुल्तान की पुत्री फिरोजा से विवाह करने से इनकार करना बताया। तो ये कहने वाले तो केवल हैं नैन्सी। नैन्सी क्या कहते हैं कि युद्ध का जो कारण है वो ये नहीं था कि कानड़देव जो थे वो नाराज होकर चले आए, बल्कि ये था कि कानड़देव के पुत्र जो वीरमदेव था वो सुल्तान की पुत्री फिरोजा से विवाह करने से उसने इनकार कर दिया था। ठीक है, तो थोड़ी सी ये स्टोरी है कि जो अलाउद्दीन खिलजी की बेटी थी फिरोजा, तो उसे वीरमदेव जो था कानड़देव का बेटा, वह उससे विवाह करना चाहती थी, लेकिन कानड़देव ने क्या कर दिया? इनकार कर दिया। ये कहने वाले कौन है? नैन्सी। ठीक है, और बाकी हमने देखा कि 1305 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने सेना नायक मुल्तानी को सेना लेकर भेजा था जालोर। अब कानड़देव आ गए थे, लेकिन उन्होंने वहां पर अपने जैसा माहौल नहीं पाया। वहां उन्होंने बहुत ही परेशानी महसूस की, तो वहां से लौटकर चले आए। इस वजह से अलाउद्दीन खिलजी के बीच और कानड़देव के बीच मनमुटाव हुआ। लेकिन नैन्सी ने युद्ध का कारण जो है वो क्या बताया? सुल्तान की पुत्री फिरोजा से विवाह करने से इनकार कर दिया, इस वजह से युद्ध होता है। 1308 ईस्वी में सुल्तान ने जालोर के शक्तिशाली किले सिवाना पर अधिकार किया। उसका नाम खैराबाद रखा तथा कमालुद्दीन कुर्ग को वहां का प्रतिनिधि नियुक्त किया। 1311 ईस्वी में अलाउद्दीन ने जालौर पर घेरा डाला, लेकिन सुल्तान को सफलता नहीं मिली। अब देखिए, जालौर की जो कुंजी है वो किसे कही जाती है? जालौर की कुंजी जो है वो कही जाती है शिवाना दुर्ग। अब देखिए, शिवाना जो है, अगर जालौर को जीतना है तो सबसे पहले सिवाना को जीतना होगा। तो 1303 इस 1308 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने जालौर के शक्तिशाली किले सिवाना पर अधिकार कर लिया और उसका नाम बदल दिया और क्या रख दिया? खैराबाद। याद रखना है बहुत अच्छे से। और वहां पर कुमालुद्दीन गुर्ग को वहाँ का प्रतिनिधि नियुक्त कर दिया। अब अब बारी किसकी है? अब बारी है जालौर की। तो अब जालौर को हत्याना चाहता है अलाउद्दीन खिलजी। 1311 में अलाउद्दीन ने जालौर पर घेरा डाला, लेकिन उसको सफलता नहीं मिली। कानड़देव शक्तिशाली थे। अंत में कानड़देव के एक दहिया सरदार बीका के विश्वासघात के कारण दुर्ग पर अलाउद्दीन का अधिकार हो गया। तो आपने भी देखा कि कहीं ना कहीं कोई विश्वासघाती था, इसी वजह से जो शासक थे उनकी हार होती है। तो 1311 ईस्वी में अलाउद्दीन ने जालौर पर घेरा तो डाला, लेकिन सफलता नहीं मिली। तो उसने वहाँ क्या किया, जिस तरीके से रणथंभौर में उसने लालच दिया था, उसी तरीके से दहिया सरदार बीका इसको अपने कंट्रोल में ले लिया और दुर्ग पर अधिकार कर लिया। कब किया? 1311 ईस्वी में। ठीक है, तो 1308 ईस्वी में शिवाना पर अधिकार किया, 1311 ईस्वी में जालौर पर अधिकार कर लिया। कानड़देव लड़ता हुआ मारा गया और किले की महिलाओं ने जौहर किया। अलाउद्दीन ने जालौर जीतकर उसका नाम क्या रख दिया? जलालाबाद रख दिया। अब याद रखना है कि खेराबाद नाम जो है वो कहाँ, किसका रखा था? शिवाना दुर्ग का। जलालाबाद किसका नाम रखा था? जालौर का। तो ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। थोड़ा सा स्टोरी जो है उसको समझिए, अपने आप ये चीजें याद हो जाएँगी। तो देखिए नेक्स्ट जो है वो हम करेंगे आमेर के कछवाहा वंश। तो आज हमने शाकंभरी के चौहान, रणथंभौर के चौहान और तीसरा हमने कौन से देखे? जालौर के चौहान। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको आपको ध्यान रखना है। चलिए नोट्स बनाते चलिए और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.